नबसकार दोस्तों आप सभी का स्वागत है सिक्षा अकैडमी के इस नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं उत्तर प्रदेश कुलिस का कटॉप के बारे में जो कि बिल्कुल ही सटी कटॉप रहेगा दोहजार अठारा का आपका जब आएगी जब रिजल्ट आएगा तो आप देख लिएगा जो हम यहां पर बता रहा है उसके लगभगी आपका कटॉप जाएगा ठीक है अधी आपके इस कटॉप हिसाब से नमबर है तो आपका सेलेक्शन या फिर आप फिजीकल की तैयारी आराम से कर सकते हैं तो ठीक चलि यहां पोच्छते यहां इस वार क्योंकि और उसमें बहुत जाना कैंडिट नो परिक्षा भी दी जो की पेपर तीन से नमबर का होता है इसलिए तोड़ा टफ जाना कटॉप नहीं जाएगा ठीक है इसलिए यहां पर जैनल वालों को कटॉप में बताया है कि 180 से 190 तक ही जा सकते हैं दोनने के लिए ठीक है ऊबीशी का रहेगा 145 से 180 नमर की समतिंग ठीक है और ऐसी बालों का रहेगा कितना 160 से 165 और और एश्टी वालों का भी इतना ही रहेगा कितना एक सो साठ से एक सो पैंसट के सम्भावना है और एक सो पचत्तर एक सो असी के सम्थिंग ही रहेगा इससे ज्यादा नहीं हो पाएगा एदि आपके नमबर अब और हम से अपने की तईया ही जल्दी वाला है अप कौशन यहां बनता है कि आकर रिजल्ट कब आएगा और फिजी कल कब आएगा और फिजीकल कब होगा दूस्तों जैसे कि आप न्यूज परती रहे होंगे अभी जो फिलहाल नोटिफेकिशन आया है कि पचास पिर बाव नोटिफिकेशन आने वाला है कि अब से चलान भरेजाना है अभी इसका कर दिया गया है लेकिन अब फिर से इसका नोटिफिकेशन आएगा दूस्तों यह रिजल्ट कब आएगा तो जल्दी से जल्दी आने वाला क्युंकि जो पचासजार वैकिंस यह बूलकُल तैयार है। और उनको जल्दी के लिए इस लिए इसके रिजल्ड किया जाएगा और जैंसे आपको जही तक न मेरी हैं। नमंब के लिए वंद्र खूल्ड करने आप और नहीं हो तो कोई बात नहीं हमारी से औल दा बैस्ट चले दूस्तों मिलते हैं अंगले नेस्ट वीडियो में तब तक लिए दूस्तों वायादी आपको है वीडियो पसंद आया हो तक प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें